दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Indian Oil कॉरपोरेशन और BSE Ltd के साथ में टोटल में 12 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है PNG hygiene and health limited, यानी कि Procter and Gamble hygiene and health limited. इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है वो 17,245 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे इंटर्म डिविडेंड और साथ ही साथ में स्पेशल डिविडेंड अनाउंस किया है जो कि 160 रुपीस और 60 रुपीस का अनाउंस किया गया है। टोटल में यहाँ पे 220 रुपीस का डिविडेंड दिया जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों को हर एक शेयर के ऊपर में 220 रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो नाइन्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है केपिट टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। केपिट टेक्नोलॉजीज का जो शेयर प्राइस है वो 1457 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 2.10 रुपीस का। आप लोगों को हर एक शेयर के ऊपर में दो रुपए दस पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको भी देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट सेम डे की रहने वाली है, यानी कि नाइन्थ ऑफ फरवरी की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Triveni engineering limited. Triveni engineering का जो शेयर प्राइस है वो 342 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे स्पेशल और साथ ही साथ में इंटरम डिविडेंड अनाउंस किया है 2.25 रुपीस और 2.25 रुपीस का। टोटल में 4.50 रुपीस का डिविडेंड अनाउंस किया गया है। हर एक शेयर के ऊपर में आप लोगों को साढ़े चार रुपए यानी कि चार रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की भी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट सेम डे की रहने वाली है, यानी कि नाइन्थ ऑफ फरवरी की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है सन फार्मा लिमिटेड। सन फार्मा का जो शेयर प्राइस है वो 1418 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 8.50 रुपीस का। आप लोगों को हर एक शेयर के ऊपर में साढ़े आठ रुपए यानी कि आठ रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की भी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट सेम डे की रहने वाली है, यानी कि नाइन्थ ऑफ फरवरी की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है okay play India limited. Okay play India का जो शेयर प्राइस है वो 167 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में 10 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी स्टॉक्स हो, आप लोगों का हर एक स्टॉक यहाँ पे 10-10 स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा।
एंड इस stock split को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल अपकमिंग में है। जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है KP energy limited. KP energy का जो शेयर प्राइस है वो लगभग वन थाउजेंड रुपीस के आसपास में चल रहा है। एंड कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस करके रखा है टू इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको दो शेयर्स का Bonus दिया जाएगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो तीन शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी स्टॉक्स हो, आप लोगों को आपके हर एक स्टॉक के ऊपर में दो स्टॉक्स का Bonus दिया जाएगा। एंड इस Bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेल्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Q G O finance limited. Q G O finance का जो शेयर प्राइस है वो सेवेंटी रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है जीरो पॉइंट वन फाइव रुपीस का, यानी कि हर एक शेयर के ऊपर में आपको पंद्रह पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो नाइन्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Tina rubber and infra limited. Tina rubber and infra का जो शेयर प्राइस है वो six hundred and ninety six rupees के ऊपर में चल रहा है। एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है थ्री रुपीस का, हर एक शेयर के ऊपर में आपको तीन रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो फिफ्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है दौलत एल्गोटेक लिमिटेड। दौलत एल्गोटेक का जो शेयर प्राइस है वो सेवेंटी टू रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है जीरो पॉइंट वन जीरो रुपीस का, यानी कि आप लोगों को हर एक शेयर के ऊपर में दस पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो रहने वाली है नाइन्थ ऑफ फरवरी की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है सिम्फनी लिमिटेड। सिम्फनी लिमिटेड का जो शेयर प्राइस है वो नाइन हंड्रेड एंड थर्टी वन रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टू रुपीस का, हर एक शेयर के ऊपर में आपको दो रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेवेंथ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है BSE Ltd, यानी कि Bombay stock exchange limited. BSE limited का जो शेयर प्राइस है वो two thousand three hundred and thirty five rupees के ऊपर में चल रहा है। एंड बीएसई की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है and I am damn sure आप लोगों ने आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज का नाम जरूर से सुना होगा। अब आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने जो है BSE Ltd के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो two thousand six hundred and eighty six rupees का दिया है। तो लगभग twenty three hundred thirty five rupees से लेकर के twenty six hundred eighty six rupees तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज एक्सपेक्ट करके चल रहा है BSE Ltd के शेयर के अंदर में।
इनफैक्ट सीधी सी बात है, एक शॉर्ट टर्म के हिसाब से टारगेट नहीं दिया गया है, ये जो टारगेट है आपका मिड टर्म से लेकर के लॉन्ग टर्म का रहने वाला है। तो जो कैपिटल आप मिड टर्म में इन्वेस्ट कर सकते हैं सिर्फ उसी को यहाँ पे इन्वेस्ट कीजिएगा, वरना शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पे BSE Ltd के शेयर को थोड़ा सा आप अवॉइड कीजिएगा। एंड अभी फिलहाल जब तक एनएसई का आईपीओ नहीं आ जाता है तब तक BSE Ltd के लिए एज सच कोई डायरेक्ट कंपटीशन मार्केट के अंदर में नहीं है। तो अभी काफी अच्छा टाइम है, जितने अच्छे रिटर्न्स बीएसई से आप निकाल सकते हैं आपको निकालने का मौका मिल जाएगा। तो जरूर से BSE Ltd के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है आईओसीएल, यानी कि Indian Oil Corporation Limited. Indian Oil का जो शेयर प्राइस है वो 147 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल करके काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है, इवन स्टॉक मार्केट के ऊपर में भी मोतीलाल ओसवाल लिस्टेड है। तो इसी बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं इंडिया के अंदर में कितना ज्यादा वेल रिप्यूटेड है। अभी मोतीलाल ओसवाल ने जो है आईओसी के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो 165 रुपीस का दिया है। तो 147 रुपीस से लेकर के 165 रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल फाइनेंशियल्स एक्सपेक्ट करके चल रहा है आईओसीएल यानी कि Indian Oil कॉर्पोरेशन के शेयर के अंदर में। डेफिनेटली नो डाउट काफी अच्छी और काफी दिग्गज कंपनी है। इवन जब 100 रुपीस का जो एक resistance level Indian Oil Corporation के शेयर ने ब्रेक किया था, तभी से मैंने काफी लोगों को काफी बारी अपडेट किया था इस स्टॉक के अंदर में डेफिनेटली आपको मिड टर्म के लिए एक इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। एंड वहां से अब तक अगर आप देखेंगे शॉर्ट टर्म के अंदर में ही काफी ज्यादा अच्छे रिटर्न्स आईओसी ने जनरेट करके दे दिए हैं। अभी भी कंपनी के पास में काफी हाई पोटेंशियल है, यहाँ से काफी अच्छे रिटर्न्स आपको मिल सकते हैं। बट अभी फिलहाल के लिए यहाँ पे जो टारगेट दिया गया है मोतीलाल ओसवाल द्वारा, ये शॉर्ट टर्म का टारगेट रहेगा 165 रुपीस का। तो अगर आप चाहें तो आईओसी के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। बाकी Indian Oil कॉर्पोरेशन और BSE Ltd के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट्स का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उस स्टॉक को उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। यही 12 स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.